हेलो एवरीवन, आज इस वीडियो के अंदर हम ENT के अंदर हमारा जो टॉपिक है ASOM यानी कि एक्यूट Suppurative Otitis Media, उसके बारे में सीखने वाले हैं। तो ENT में क्या है कि कुछ जो टॉपिक है वो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, हम उसे छोड़ नहीं सकते, ठीक है। केस में भी वो बहुत इंपॉर्टेंट है एंड थ्योरी में भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये टॉपिक उसी में से एक है। ASOM का केस भी आ सकता है हमें एंड थ्योरी के लिए भी ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। तो आज हम सीखने वाले हैं इसके बारे में। तो हमें क्या-क्या सीखना है इसके बारे में, तो कि सबसे पहले हम इसकी Definition पढ़ेंगे, फिर उसके बाद हम इसकी Etiology देखेंगे, फिर उसके बाद हम इसके Predisposing factors के बारे में बात करेंगे एंड फिर उसके बाद Bacteriology, मतलब कि कौन-कौन से बैक्टीरिया इसके अंदर इन्वॉल्व हो गए उसके बारे में बात करेंगे एंड फिर हम इसकी पैथोलॉजी एंड क्लिनिकल फीचर्स दोनों साथ साथ में देखेंगे। ये डिसीज़ के अंदर कुछ स्टेज होते हैं तो वो स्टेज के बारे में हमें अच्छे से पढ़ना है, ठीक है। तो अब हम स्टार्ट करते हैं ASOM के बारे में। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि इसकी Definition क्या है, ठीक है। तो Definition क्या है इसकी, तो कि it is a acute inflammation of middle ear cleft by pyogenic organisms. अब मिडल ईयर क्लेफ्ट क्या है वो हम थोड़ी ही देर में देखते हैं, बट आप मान लीजिए कि ये मिडल ईयर क्लेफ्ट जो है उसका इन्फ्लामेशन है, ठीक है। और इन्फ्लामेशन किसकी वजह से होगा, तो कि पायोजेनिक ऑर्गेनिजम्स की वजह से होगा। एंड कौन कौन से ऑर्गेनिजम्स इन्वॉल्व होने वाले हैं इसके अंदर वो भी हम अभी देखने वाले हैं, ठीक है। Bacteriology के अंदर हम देखेंगे कि कौन से ऑर्गेनिजम्स इन्वॉल्व हो गए, तो कुछ ऑर्गेनिजम्स की वजह से मिडल ईयर क्लेफ्ट का इन्फ्लामेशन है, ठीक है। मिडल ईयर क्लेफ्ट के अंदर क्या होता है, मिडल ईयर क्लेफ्ट किसे बोलते हैं, तो कि जो हमारा मिडल ईयर है, मिडल ईयर एंड उसके साथ साथ उसके आसपास के स्ट्रक्चर्स जैसे कि Eustachian tube, attic, aditus, antrum, mastoid air cell, ये सब कुछ जो आसपास के स्ट्रक्चर्स है वो मिलकर मिडल ईयर क्लेफ्ट बनाते हैं, ठीक है। मिडल ईयर क्लेफ्ट का हम एक अलग से वीडियो देखेंगे, बट अभी के लिए आप इतना समझ लिए लीजिए कि मिडल ईयर क्लेफ्ट के अंदर ये सब चीज़ें इन्वॉल्व होती है और इन सब का पायोजेनिक ऑर्गेनिजम्स की वजह से इन्फ्लामेशन हो उस कंडीशन को बोलते हैं ASOM यानी कि एक्यूट Suppurative Otitis Media. तो ये हमने बात कर ली है इसकी Definition के बारे में। अब हम देखने वाले हैं इसकी Etiology. अब हमें देखनी है इसकी Etiology, ठीक है। तो Etiology के अंदर हम देखते हैं कि किस तरह से ये डिसीज़ होता है। तो हम Etiology के अंदर दो चीज़ें देखने वाले हैं। सबसे पहला कि ये जो डिसीज़ है वो मोर कॉमनली किन लोगों में देखने को मिलता है एंड उसके बाद हम देखने वाले हैं रूट ऑफ इन्फेक्शन के बारे में। तो ये जो डिसीज़ है वो मोर कॉमनली चिल्ड्रन के अंदर देखने को मिलता है एंड जो लोअर सोशियो इकोनॉमिक ग्रुप वाले जो बच्चे होते हैं, जो इन्फेंट्स होते हैं लोअर सोशियो इकोनॉमिक ग्रुप वाले, उन लोगों में कॉमनली देखने को मिलता है।
अब मिडल ईयर के अंदर इन्फेक्शन है एंड मिडल ईयर के आसपास के जो स्ट्रक्चर्स हमने देखे कि attic, aditus, antrum, mastoid air cells, Eustachian tube, ये सब जगह पे इन्फेक्शन पहुंचा कहाँ से, ठीक है, वहाँ पे इन्फेक्शन आया कहाँ से, वो हम देखेंगे रूट ऑफ द इन्फेक्शन के अंदर। तो तीन तरह से ये जो इन्फेक्शन है वो वहाँ पे पहुँच सकता है। सबसे पहला है कि थ्रू यूस्टेशियन ट्यूब। अब क्या होता है कि ये जो यूस्टेशियन ट्यूब वाला जो रूट है ना वो मोर कॉमन है, ठीक है, या फिर बोल लीजिए कि मोस्ट कॉमन रूट है ये। ये जो रूट है वो मोस्ट कॉमन रूट है। यूस्टेशियन ट्यूब से जो इन्फेक्शन है वो नेजोफेरिंक्स से वहाँ पे पहुँचता है। अब क्या है कि जो इन्फेंट्स एंड यंग चिल्ड्रंस होते हैं उसकी जो यूस्टेशियन ट्यूब होती है ना वो शॉर्ट होती है एंड वाइड होती है, ठीक है, एंड तो हॉरिजॉन्टल भी होती है, ज़्यादा हॉरिजॉन्टल होती है एडल्ट्स की कंपैरिजन में। तो इसकी वजह से जो इन्फेक्शन है वो वहाँ पे इजीली पहुँच सकता है, वहाँ से यूस्टेशियन ट्यूब से मिडल ईयर के अंदर इजीली पहुँच सकता है एंड फिर मिडल ईयर के अंदर आ जाने के बाद आसपास के स्ट्रक्चर में फैल जाएगा जो इन्फेक्शन है वो। फिर क्या होता है कि ब्रेस्ट फीड या बॉटल फीडिंग के टाइम पे जो फ्लूइड होता है ना, जो मिल्क होता है, वो हॉरिजॉन्टल पोजीशन की वजह से जो फ्लूइड है वो मिडिल ईयर के अंदर इजीली पहुंच जाता है, ठीक है। ब्रेस्ट फीडिंग या बॉटल फीडिंग के टाइम पे जो फ्लूइड होगा वो जो मिडल ईयर है उसके अंदर इजीली पहुंच जाएगा। फिर उसके बाद क्या है कि जो एडल्ट्स है उसके अंदर भी ये डिसीज़ हो सकता है। तो एडल्ट्स के अंदर क्या होगा तो कि स्विमिंग के टाइम पे या फिर डाइविंग के टाइम पे जो वाटर होगा वो मिडल ईयर के अंदर पहुंच जाएगा, ठीक है, ये यूस्टेशियन ट्यूब के थ्रू। तो हमने बात की कि ये जो डिसीज़ है वो मोर कॉमनली चिल्ड्रन के अंदर देखने को मिलता है, बट ऐसा तो नहीं है कि एडल्ट्स के अंदर देखने को ही नहीं मिलेगा। तो एडल्ट्स के अंदर जो वाटर है वो कहाँ से जाएगा मिडल ईयर के अंदर, तो कि स्विमिंग के टाइम पे यूस्टेशियन ट्यूब के थ्रू मिडल ईयर के अंदर पहुँच जाएगा, ठीक है। इसके बाद हम देखने वाले हैं Predisposing factors के बारे में। तो ये जो हमने स्टार्टिंग में देखा ना कि हम क्या क्या सीखने वाले हैं, उसके अंदर हमने Definition, Etiology देख ली। अब हम देखते हैं Predisposing factors के बारे में। तो मतलब क्या है तो कि जो हमारा A S O M disease है वो वो तो एक डिसीज़ है ही, तो साथ साथ में कौन कौन से डिसीज़ हो गए जिसकी वजह से ये डिसीज़ हो सकता है। मतलब कि ये जो Predisposing factors के अंदर जो डिसीज़ अभी मैं आपको बताने वाली हूँ, ये डिसीज़ अगर किसी इंसान के अंदर प्रेजेंट है तो उसको चांस है कि उसको ए एस ओ एम हो, ठीक है। तो सबसे पहला उसके अंदर क्या है तो कि recurrent attack of common cold and upper respiratory tract infection. अगर किसी को बार बार से कॉमन कोल्ड हो रहा है, अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन हो रहे हैं, फीवर जैसे ये कंडीशन है जिसके अंदर फीवर होता है, जैसे कि मीजल्स, डिप्थीरिया, वूपिंग कफ, ये सब कुछ हो रहा है। तो फिर उसके बाद क्या है तो कि जो टॉन्सिल एंड एडिनोइड्स है हमारे, उसके अगर इन्फेक्शन हुए हैं किसी इंसान को तो। फिर उसके बाद है क्रोनिक राइनाइटिस एंड साइनोसाइटिस अगर किसी इंसान को हुआ है तो।
ठीक है। फिर उसके बाद क्या है तो कि अगर किसी को नेज़ल एलर्जी है तो, क्लेफ्ट पैलेट है तो, फिर नेजोफेरिंग्स का ट्यूमर है तो, एंड हमने एपिस्टेक्सिस की वजह से नेजोफेरिंग्स का या नोज़ का पैकिंग किया हुआ है तो, ये सब कुछ जो कंडीशन मैंने आपको बताई, ये कंडीशन अगर प्रेजेंट है, इसमें से कोई भी एक कंडीशन प्रेजेंट है तो हो सकता है कि उस इंसान को ASOM हो। अब ये किस तरह से होगा ये आपको थोड़ा थोड़ा आइडिया अभी जो हम पैथोलॉजी एंड क्लिनिकल फीचर्स देखने वाले हैं उसके अंदर हम पैथोलॉजी देखेंगे ना, उस उसमें आपको थोड़ा सा आइडिया आ जाएगा। तो ये है Predisposing factors. अब हम देखते हैं Bacteriology के बारे में, मतलब कि कौन कौन से बैक्टीरिया इस डिसीज़ के अंदर इन्वॉल्व हो सकते हैं। तो मोर कॉमनली इन्वॉल्व होने वाले ऑर्गेनिजम्स है Streptococcus pneumoniae, Haemophilus influenzae and Moraxella catarrhalis. तो ये जो ऑर्गेनिजम्स है ये मोस्ट कॉमनली इन्वॉल्व होने वाले ऑर्गेनिजम्स है। इसके अलावा भी कोई कोई ऑर्गेनिजम्स है जैसे कि Streptococcus pyogenes, Staphylococcus aureus, Pseudomonas aeruginosa, ये सब जो ऑर्गेनिज्म है वो भी इन्वॉल्व हो सकते हैं, बट मोर कॉमनली इन्वॉल्व होने वाले ऑर्गेनिजम्स ये सब है। ठीक है, तो कौन कौन से बैक्टीरिया की वजह से स्टार्टिंग के अंदर ही हमने आपको बताया था ना कि ये जो डिसीज़ है वो मिडल ईयर क्लेफ्ट का इन्फ्लामेशन है पायोजेनिक ऑर्गेनिजम्स की वजह से। तो ये कौन से ऑर्गेनिजम्स है ये मैंने आपको बताया अभी कि ये जो ऑर्गेनिज्म है ये मोर कॉमनली इन्वॉल्व होने वाले ऑर्गेनिजम्स है, बट इसके अलावा जो ऑर्गेनिजम्स है Streptococcus pyogenes, Staphylococcus aureus, Pseudomonas aeruginosa, ये इनमें से कोई भी ऑर्गेनिजम्स रिस्पॉन्सिबल हो सकते हैं ये डिसीज़ के लिए। ठीक है, तो इस वीडियो के अंदर हमने definition, etiology, predisposing factors and bacteriology के बारे में देखा है। अब इस डिसीज़ की पैथोलॉजी एंड क्लिनिकल फीचर्स के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। ठीक है, यहाँ से हम नेक्स्ट वीडियो में कंटिन्यू करेंगे। ये चार जो चीज़ें हैं वो हमने इस वीडियो के अंदर देखी, अब इसके बाद हम पार्ट टू में देखेंगे। Thank you.